इस तरह से दिल्ली में बहुत बड़े पैमाने पर वोट डिलीशन का काम किया गया है उसके शिकायत भी करके आए हैं उसको जांस की भी मांगी थी तो कल वहाँ बातचीत के दौरान इलेक्शन कमिशन में कहा खुद कि देरे लाख जोड़े गए हैं दिल्ली में उसके बाद जानकारी बाहल मीडिया को भी ती तो शाम को पता चला कि सर्प्राइजिंग लेक्शन कमिशन के प्रिवक्ता ने प्रैस नोट जारी करके कहा कि नहीं यह तो बात ही नहीं कही पहली बार तो उस मीटिंग में सब लोग मौजूद ते रुआ हैं फिर उनको बताना चाहिए कि कितने वो डिलीट किये थी वह बहुत अंडरलाइं करके रॉन दोराउगा चाहिए वो उन्हों कहा था कि जान बूचके बूट डिलीट कराएं जा रहे हैं और चार-चार के वो डिलीट कराएं जा रहे हैं कि फर्जी तरीके से कोई रेंडम सर्वे दिखा के कोई दिखा के कि पेलों ने विजिट की वोट डिलीट कर दी जा रहे हैं और लिख दिया जा रहा है आदमी शिफ्ट हो गया वहां से वजह उसकी साफ है कि भारती जनता पार्टी इस वक्त जान चुकी है कि वो चुनाव बुरी तरह से हारने वाद है इसलिए अब वो दूसरी पार्टी के सपोटर्स के वोट चांट चांट के आईडिया लग जाता है फॉर्ट इससे कि कहां किसको वोट जादे मिलें वहां से जिक कीट चांट है किसे से अब ही इससारा डीटा देखा एलेक्षिंट कमिर्शन कैम सायट करें टढ़ वह उन्हें लिस्ट डाली है दिल्ली की किर浪ाने गंदम लिक्वेश्ट के देखके प्डेटेbr Taiang वो शायद जो उनके हिसाब से थी, अब वो फाइनल डेट तो बताएंगे, वो एकडम लेटेस्ट नहीं है, लेकिन 2015 से अब तक किये, जितना डेटा डिलीट किया गया है, हमने उसको इस्टेडी किया, खुछ विधान सभाओं का, तो कि मैं पटपडगंज से विधायक हो, मै अब उनने कायने काई एस्टिडी किया, 24,100 वोट 24,000 वोट डिलीट किये गया है, विश्वाश नगर में 14,000 वोट डिलीट किये गये, लक्षमी नगर में 22,000 वोट डिलीट किये गये, 17,000 प्रव डिलीट किये वह अभी क्योंकि एक-एक फेज खोल के पूरा काउंट करना पड़ रहा है एक-एक विधान सभा का क्योंकि उन्होंने निया पूरा हमने उनसे कहा था आप हमें एक्सेट पर दे दीजिए उन्होंने का इसको नहीं दे सकते आपको अमने का साथ पूरी पाइज लिस्ट पक्चिस-पक्चिस के सेट में डाली हुई है तो हमने ये पांचे विधान सभाओं का कैल्कुलिट किया निकालके पटपडगन में 24,100 कॉंटली में 27,500 विश्वास नेगर में 14,000 लक्ष्मी नेगर में 22,000 बांधी नेगर में 13,000 ये वोट डिलीट किये अगर इसको एवरेज में थोड़ा लोरेंट पर लगाऊं 15,000 वोट हर विधान सभा से मानली जी अगर डिलीट किये गए हैं तो 70 विधान सभाओं में कुल मिलाके 10,500,000 वोट हो जाते हैं जो कि कल चीफ एलेक्षिन कमिशनर साब ने कहा था उससे टैली हो रहा है हाला कि अ 15,000 वोट अगर हर विधान सभा में डिलीट किये गए हैं तो 10,500,000 वोट तो डिलीट हो गए हैं आपने ये वोट कैसे डिलीट किये हैं मैंने पटपड़ विधान सभा के कुछ बूत का रेंडम उठा के डेटा अभी सुभह आपने कुछ वॉलिंटियर्स को कहा कि आप एक पर देख लिजे इस डेटा को क्योंकि उसकी सौर्टिंग करना भी इतना असान नहीं था पर क्योंकि भूत का हमारा वॉलिंटियर्स के लोगों को जानता है और अपने सपोर्टर को तो इस रूप से जानता है तो हमने कुछ अपने सपोर्टर को ऐसी दिया पिसले एक सब्सक्राइब कर देंगे एक सो साथ नंबर बूथ पर पटपडगंज में नूर मुहम्मद साथ रहते हैं जकारिया खान रहते हैं इनका एड्रेस है जवार महले में जो हमारी जुकियां है वहाँ पर बी 372 यह आपको शीट दे देंगे पूरी इनका वो डिलीट किया गया उस पर लिखा गया शिफ्टिट जबकि अभी मेरे वालुंटियर ने एक घंटे पहले उनकी धर जाके चेक्तिया वह वही रहते है वह शिफ्टिट कैसे लिख दिया गया इसी तरह से आठ नुम्मर भूथ पर स्वाती रहती हैं इनके फादर है विलास महरा साब एकता गार्डन में एकता गार्डन अपार्टमेंट है उनका वह डिलीट कर दिया गया मैं अड्रेस नहीं गोल रहा हूं जान बूच के हैं त तीन पर सब्सक्राइब दिखा के जबकि अभी मैंने पता कर वाया वह रहती है लेकिन वूट का बोट शिफ्टिट दिखा के डिलीट कर दिया गया चंदरविहर कॉलोंई है हमारे एकती थ्री बूथ नंबर पे पाच एड्रेसेज हैं राम वर्धन सिंह रहते हैं इनके फ दिखा के डिलीट कर दिया गया 83 बूत नंबर पे मुहम्मद नौशाद रहते हैं सन अफ मुहम्मद मुस्ताक उनका बूट डिलीट कर दिया गया शेप्टिट दिखा के जब कि वहीं रह रहे हैं यह हमने वेरिफिकेशन कर वा लिया और मैं बड़ी अथरिट के साथ बोल रह मेतार से 83 बूत नंबर पे घर्मिंद सनफ स्री निवास राजपूत छंदर व्यार में ही रहते हैं वहीं रहते हैं लेकिंजिक का की पर डिली इसनिल कुमार सनौ श्रीलिव राजपूत उन्का और डिलीट कर दिया गया इस conditioner एक्टा गार्ण में एक और है और एफ शान धर्मेश कुमार सनॉफ राजबीर सिंग यह वैस्ट मिनोग नगर में रहते हैं थर्टी फाइब नमर भूत के वहीं रहते हैं उनका वो डिलीट कर दिया गया यह तो बहुत रेंडम सा है कि हवारा पॉलिंटियर ने अपनी लिश्ट दे कि उसने का इसको तो मैं जानता हूं यह उनका वेरिफिकेशन कर लिया उसने यह आपको यह दो कि ले रहा है नाम दिखा वा है आदमी रह रहा है लेकिन उसने दिखाके उनका वो डिलीट कर दिया और जानबूज के डिलीट कर नहीं है यह तो इसकी सर्वे सवाल है कि लोगतंत्र में चुनाव और वोटिंग वोट डालना किसी भी आजमी का fundamental right है। चुनाव आयोग के इस शडियंत्र ने इन लोगों का fundamental right वाइट किया है। क्या आप संवेधानिक अधिकार को लोगतर के मूल अधिकार को इस तरह से चीन सकते हैं क्योंकि BJP को चितवाना है। चुनाव आयोग BJP की B-team बंके रह गया है कैश। क्यों डिलिट किया जा रहा है। क्या बजाय है इनकी कि आदमी को शिफ्क्र दिखा कर डिलिट किया जा रहा है। तो जाहिर सी बात है कि चुनाव आयोग जिस मेनद महले भी कहता है किसी में इस चुनाव आयोग को टिये इन शेशन जैशी शक्सियतें मुख्य चुनाव आयोग की कुरसी पे बैठ चुकी हैं। उन्होंने वहाँ पहुचाय है पूरे देश में पूरी दुनिया में साखे इसकी। एस वाई कुरसी साब जैसे लोग बैठ चुके हैं। इस चुनाव आयोग की साख को बीजेपी के लिए बीजेपी की बीटीम ना बनाए चुनाव आयोग साहब। अगर यहां गड़बड हुई है तो इसकी चांच कराएं। जिन लोगों ने गड़बड किया उनके खिलाब एक्शन लें। और जो चुनाव आयोग जिस काम के लिए बनाएं। चुनाव आयोग का काम है कि भारत में रहने वाले हर नागरिक को उसका वोट देने का इधिकार दिलवाना और फ्री एंट फेर एलेक्शन करना। फ्री एंट फेर एलेक्शन की तो बात बाद में करेंगे आप तो वोट कटवा रहे हो। सब के वोट बनवाए जाएं। वोट जो कटवाए गए हैं यह कैसे वोट डालेंगे लोग। फिर तो आपने डिसाइड कर दिया इनका फंडमेंटल राइट ही नहीं है। और हम जब आपको जाके कहते हैं आपको लिष्टी देंगे। यह तो इतनी बड़ी एक्सेस के बाद में सारा डेटा निकाला है। यह जो 24,000 वोट डिलीट की हैं पटपड के जिदान साफा में कोई तो रेंडर होगा। इसमें से 21,500 वोट पर लिखा हुआ है शिफ्टिट। यह शिफ्टिट का इस अच्छ है। इन सब नागरिगों का fundamental right to protect करना चुनावायोग की जिम्मेदार यह ना कि उनके चुनावायोग का यह काम नहीं है कि उस पर बीजेपी के कहने के उस पर डाका डाले। तो मैं हल्द करूँगा चुनावायोग से भी कि इसको seriously ले और जिन लोगों को shift करके आपके वीचे के अधिकारियों ने करमचारियों ने बीजेपी के चक्कर में ऐसे छाट-छाट के जिनके गोट कटवाये हैं उनके लिए चाहे आपको दुबारा मुहिम चलानी पड़े करने के लिए जो भी एक्षन लेना है लें हम लोग भी इसके और बहुत निटिग्रिटी में पूरा एक्सराइज कराएंगे एक एक वोटर के पास में एक दूसके पास में पर आपके सामने ही रखना था